हेलो फ्रेंड वेलकम टू मोडन क्लासे दोस्तों आज हम इस क्लास के अंतरगत पढ़ने वाले हैं रैंकिंग टेस्ट और दोस्तों रैंकिंग टेस्ट का हमारा तीसरा वीडियो है और इस वीडियो के अंतरगत पढ़ेंगे रैंकिंग का थोड़ा विवित कोश्चन और दोस्तों आज का क्लास हम स्टार्ट करते हैं हाँ तो दोस्तों यह हमारा कोच्चन है आए हम इसको देखते हैं कहा ए बी से लंबा है लेकिन डी से नाटा है बताईए कि इन में सबसे लंबा कौन है यह हमारा कोच्चन है दोस्तों देखिए हमको एक और में सजाना होगा झसे बड़ा है, फिर कहा B C से लंबा है, अर्थाद जो B है, C से लंबा है, लेकिन D से नाटा है, कौन नाटा है D से? बी नाट आ यहीं आपको पकड़ना है अर्ठाब हम देख रहे हैं जो B का पोजीशन है D से क्या है नाट आ अर्ठाब बड़ा है B से रर्था भी अर्ठाब उसको ऐसे दिखा सकते हैं ए बड़ा है लेकिन डी भी किसे बड़ा है बी से और बी सी से तो बड़ाई है और इसमें पूछा है सबसे बड़ा कौन है तो दोस्तों हमारे यह हो जाएगा ए सबसे बड़ा सबसे बड़ा आपका A होगा तो आपका करेक्ट उतर होगा सबसे बड़ा कौन है A होगा चले दोस्तों एक और उधारण हम देख लेते हैं तो दोस्तों हमारे उधारण है देख लेते हैं क्या है इसमें कहा है कि पांच ब्यक्ति एक सड़क पर टहल रहे है डी ए से क्या है आ कौन है यह कतार के मद्ध में कौन है यही बताना है तो इसने कहा है डी ए से आगे है अर्थात हम देखा दिए और आगे है अर्थात मैं आगर होंगा और मेरा पीछे होगा कर रहा है यहाँ यह उसने खाए बीशनक कर रहा है किसका अंसरान कर रहा है घृरख और अगे होगा इससे और अगले ही पलिष ने कहा ए और बीच में कौन बैठा है दोस्तों सी बैठा ह। लिए और बी के जब सी में बीच में सी बैठा है तो अब देख लिए थोड़ा मिला लिए क्या हमाँ आराजमेंट सभी है एक बार पढ़े फिर से डी एसी आगे है फिर इसने कहा है पीबी का अनुसराण कर रहा है अर्थात बी के पीछे कौन है यह वह भी हो गया और ए और एक हुआ कौन बैठा है टadore इम весь में कौन बैठा है कि मत्रेमें और आपका यहीं उत्तर हो चलिए दोस्तों एक और उदांड देते हैं और ठोड़ा हट के देखेंगे इस बार कि क्या हो सकता मेंदोकिंग से स्ब्विनींद हमने कहा था इस चैप्टर में बिवीद गड़े में देख लेते हैं दोस्तों कि और किस तरह से क्वेशन रैंकिंग करने आते हैं जो ए दे希望 में लंबा है लेकिन उमेश से नाटा है उमेश रजत से लंबा है लेकिन गंडेश से नाटा है यदि श्याम रजत से लंबा है तो इन में सब से नाटा कौन है आए दोस्तों हम इसको सजाते हैं और इसने जैसे कहा है उसी प्रकासा जाएंगे देखिए कहा है कि विकाश स्याम से लंबा है चलिए कौन उमेश से नाटा है विकास कान विकास याम से तो लंबा है लेकिन उमेश से नाटा है अर्थात उमेश इससे क्या है बड़ा है विकास फिर इसने कहा उमेश रजत से लंबा है उमेश का दो बार कंडिशना है तो इसको चले नीचे लेते हैं उमेश किसे रजत से लंबा ह हब अर्थात एक रजत ब्यक्ति है उसे उमेश लंबा है लेकिन गश्च से नाड़ा है कौन गण रिसना नाटा है अर्थात का जो पोजीशन है गड़े से चोटा है अर्थात गड़े सुम्हेट से क्या दोस्तों कि आगी कि अभी देखिए कि यह अज़त से क्या है लवा तो अरथात हम दिखा सकते है ना कि रज़त से लंबा श्याम है अथा रज़त को यहां भी ले सकते हैं ठीक यह रज़त है आरजे ले लेते हैं रज़त क्या है श्याम से लंबा है और हमको इतना मालूम है श्याम से लंबा कौन है विकास और इन से भी लंबा विकास से भी लंबा उमेश श्याम से भी ल नाटा था गड़ेश से अर्थात यहां देखा देगी गड़ेश तो हम देख रहे हैं कर कहे गाम से सबसे नाटा पूछा अगर सबसे लंबा पूछता तो यहां गड़ेश होता ठीक और सबसे नाटा पूछता दोस्तों यह हमारा को जाएगा अंसर रजट अर्थात नाटा क अच्छा कोशन है आजए देखते हैं वो क्या है तो दोस्तों हमारा नेक्षुदान है और देखे इसमें क्या कहा है इसने कहा 36 विद्यार्थी के कच्छा में लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या की दुगुनी है इस कच्छा में 13 लड़के सरीता से पहले बैठे है हैं जिसका की कच्छा में और नईसवा अस्थान है बताएं कि सरीता के बाद कितनी लड़कियां पैठी है हमको अरजिमेंट करना है 36 विद्यार्तियों की एक संखिया है चलिए दोस्तों यह कतार है से माल लीजिये और इसमें शरिता का स्थान दिया है नाज़मा है माल लेते हैं सरिता बैठी है और सक और इसने हम से कहा है दोस्तों कि जो सरिता का स्थान 11 स्वाँ शरिता से पाहले 13 लड़के तो पहले हम लड़के और लड़कियों की संख्या को पहले किलियर कर लें कि 36 में से कितने लड़के हैं और कितनी लड़किया हैं पहले देख लेते हैं इसने कहा है कच्छा में लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या से क्या है दुगोनी मान लेते हैं कच्छा में लड़किया एक् ठीक, और व्वाइस कितने हो जैंगे अर्थात लटके कितने हैं here, अर्थात इसने कहाई है कि, लड़क्यों की संख्या के दू गूना होगा चोड़ेंगे 3x equal to 36 अर्थात x बराबर आपका आया 12 ठीक अर्थात लड़कियों के संख्या 12 होए x क्या है 12 अर्थात लड़की है और यहीं पर लड़का क्या हो जाएगा दुगुना होगा निससे कि लड़का क्या होगा 2 x अर्था 24 लड़के होगे 24 और přिबारभ हो देख लेते हैं इसके अधारवद Lol. हमको मालूम है कि लड़की की संख्या 12 ही अर्था गभारह जोगा लड़के होगे 24 चली mighty कहा है कि चली सिता पहले से तेरह लड़के बैठेंगी क्यों कि सरिता से पहले क्राली 13 लड़के हैं लेकिर सराथ्टा का स्थान क्या है वो नई समा है, अब इसे में क्या है, पांच तुम्हारा कौण बैठ रही है पांच गर्सों कैसे देखिए सराथ की एक स्थान तो खुद सराथ है पांच एक छे गहीं अब इसने पूछा है कि सरिता के बाद कितनी लड़किया और बैठेंगे थोड़ा हमको यह बताए आप कॉल्क्लेशन करके कि 13 के बाद 19 तक कितनी लड़किया हो चुकी है पांच एक सरिताक लोग के छे छे लड़किया हुई न अर्थात 19 अस्थान तक 6 लड़किया बैठी हैं तो और कितनी लड़किय बैठेंगे इसके बाद में सरिता के बाद कितनी लड़कियां बैठेंगी तो सरिता के बाद 6 और लड़कियां बैठेंगे अर्थास सरिता के बाद के बाद छे और लड़की बैठेंगी छे और लड़की लड़की बैठेंगी आपका यही उत्तर हुआ दोस्तो इसमें क्योल अरेजमेंट करना है और थोड़ा सा दिमाग लगाना था और हो गया चलिए दोस्तो एक और उदान देख लेते हैं वो क्या हो सकता है वो भी बहुत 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 बेहतरी उदान है आए उसको भी देखते हैं हां तो दोस्तो यह हमारा next round है और इसमें देखिए कहा है एक काउंटर से टिकट खरीद रहे 13 ब्यक्तियों की कतार में यदी काउंटर से हर दूसरा ब्यक्ति कोई इस्त्री है तथा कतार के प्रारंभ और कतार के अंत में इस्त्री हो तो कतार में कुल पुरिशों की संख्या क्या होगी हमसे पूछाए देखिए दोस्तों एक कतार है और जिसमें तेरह ब्यक्ति है और इसमें कुछ महिलाएं हैं और कुछ सींसे इसमें कंडिसन आपको यह दिया है दोस्तों कि सो नान कि चुरुआत में भी है और लाश्ट में चलिए ले लेते हैं चुछात में ले ले लिए भी है क्या ओ लाश्ट में भी है कि अ छिक़त शोली ऑद उसे फिर फिमेल ठीकना फिर इसके बाद क्या आएगा मेल आएगा फिर फिमेल आएगा क्योंकि हर एक दूसरा बैक्ती देखिए क्या बैठ रहा है फिर देखिए आपका फिमेल के बाद फिर मेल आया फिर फिमेल इसके बाद फिर मेल इसके बाद फिर फिर मेल थोड़ा देख लिजिए कितने ब्यक्ति हो रहे हैं हमको तेरह है अर्था इसके बाद फिर मेल आएंगे अब देख लिजिए टोटल तेरह ब्यक्ति बन रहे हैं कि नहीं हमारा तेरह ब्यक्ति यहां पर बैठ चुके हैं और हमारा कंडिशन भी अपलाई कर रहा है काया कि जो कतार है उसमें सुरुआत में महिला है और लाश्ट में महिला है ठीक और फिर इसने का हर एक दूसरा ब्यक्ति महिला है देखो यहां से पहिला महिला है इसके बाद हर एक दूसरा देखिए फिर महिला इहां के बाद गिने पहला दूसरा पहला दूसरा अर्था देख रहे हैं कि हर एक दूसरा महिला इसके बाद पूरुष तो के आपका साथ पूरुषों की संख्या पूछा यह यह हमारा आज का वीडियो था हमारा वीडियो था था लगा हमें जरूर कमेंट करें और दोस्तों यदि हमार वीडियो पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों में भी जरूर शेयर करें चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्याबाद